Viksit Bharat Sampark, अगर इस नाम से आपको व्हाट्सएप पर मैसेज आया है तो आप अकेले नहीं हैं, क्योंकि आपके जैसे लाखों लोग ऐसे हैं जिनके व्हाट्सएप अकाउंट पर इसी नाम से मैसेज आए हुए हैं। मगर प्रॉब्लम वाली बात यह है कि जिन लोगों को व्हाट्सएप पर यह मैसेज मिला है उन्हें पता ही नहीं है कि इस मैसेज का करना क्या है और उन्हें यह मैसेज क्यों मिला है। और इसके साथ साथ कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि ये जो मैसेज आया ये पूरा का पूरा स्कैम है, फेक है, इस तरह के आए हुए मैसेज को ब्लॉक कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए। और कुछ लोग कह रहे हैं नहीं नहीं ये रियल है। तो भाई सच्ची बात क्या है, क्या है सच्ची बात? तो चलिए मैं आपको फटाफट से बता देता हूं। पहले हम ये बात क्लियर कर देते हैं कि जो व्हाट्सएप पर मैसेज आया हुआ है जिस अकाउंट से, जिस नंबर से, वो व्हाट्सएप अकाउंट रियल है या फिर फेक। तो देखिए यहां पर आपको पहले वेरीफाइड टिक मार्क दिखाई देगा और वेरीफाइड टिक मार्क का मतलब यह है कि ये एक रियल ऑथेंटिक अकाउंट है। व्हाट्सएप ने खुद ने इसे वेरीफाई किया है और व्हाट्सएप ऐसे वैसे किसी भी अकाउंट को वेरीफाई नहीं करता है। वेरीफाई वो तभी करता है जब वो अकाउंट पूरी तरीके से रियल होता है, क्योंकि अकाउंट वेरीफाई करने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट जो है वो व्हाट्सएप को दिखाने पड़ते हैं और तब जाकर ही व्हाट्सएप जो है वो अकाउंट को वेरीफाई करता है। तो यहां पर अकाउंट वेरीफाई है, इसका मतलब यह है कि व्हाट्सएप की तरफ से ये अकाउंट बिल्कुल रियल है और व्हाट्सएप ने रियल कहा है तो सिंपल है, हमें भी मानना होगा कि ये अकाउंट रियल है। फिर भी कुछ लोग कंफ्यूज ना हो तो अगर आप इस अकाउंट के अबाउट में जाएंगे तो यहां पर आपको एड्रेस मिलेगा दिल्ली का और ये जो नंबर है ये भी दिल्ली का ही नंबर है और ये पूरी जो डिटेल्स है या फिर जो भी यहां पर वेबसाइट की लिंक दी है ये भी एक गवर्नमेंट की ही वेबसाइट है। तो ऐसा नहीं है कि कोई आपको ऐसी वैसी वेबसाइट पर कोई भेज रहा है या फिर कोई ऐसी वैसी जगह पर भेज रहा है, ये पूरी तरीके से अकाउंट रियल है। अब ये अकाउंट रियल है तो भाई सबसे बड़ी बात है कि Viksit Bharat Sampark है क्या। तो देखिए ये गवर्नमेंट की एक मुहिम है या फिर एक अभियान है जहां पर लोगों को व्हाट्सएप के द्वारा कनेक्ट किया जाएगा या फिर कांटेक्ट किया जाएगा और उन्हीं लोगों को ही कांटेक्ट किया जाएगा जिन लोगों ने अपना मोबाइल नंबर किसी भी गवर्नमेंट स्कीम में दिया है। यानी कि अगर आपने गवर्नमेंट की किसी भी स्कीम में अपना मोबाइल नंबर दिया है तो आपके मोबाइल नंबर पर यह वाला मैसेज आएगा ही आएगा। और अगर ये मैसेज आता है तो फायदे वाली बात यह है कि पहले तो यहां पर आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करनी होगी। यहां पर आप अपनी कोई भी नेटिव लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हैं, गुजराती, हिंदी, मराठी, तमिल, तेलुगु। और लैंग्वेज सिलेक्ट करने के बाद यहां पर आपसे उसी लैंग्वेज में पूछा जाएगा, कुछ सवाल पूछे जाएंगे कि भाई आप फना फना बंदे हैं, फना फना जगह से आपने कोई स्कीम ली थी और अगर आप गवर्नमेंट की कोई और एक्स्ट्रा स्कीम लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। और सबसे मजेदार बात यह है कि स्कीम लेने के लिए बस आपको सिलेक्ट करना होगा। यहां पर गवर्नमेंट की ढेर सारी स्कीम आपको मिल जाएगी और जो स्कीम आपको सही लगती है, जो स्कीम के लिए आप सही हैं, वही स्कीम को आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद सिंपल है, आपको यहां पर अपना एड्रेस भी देना होगा और गवर्नमेंट आपसे कांटेक्ट करेगी, यानी कि घर बैठे बैठे आपको गवर्नमेंट की स्कीम के फायदे पहुंच सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने गवर्नमेंट की कोई स्कीम लेके रखी हुई है, जो भी कुछ फायदा आपको हुआ है गवर्नमेंट की तरफ से, अगर वो आप सिलेक्ट करेंगे तो उसका आप फीडबैक भी यहां पर दे पाएंगे, यहां तक कि आप प्राइम मिनिस्टर को भी फीडबैक दे सकते हैं। तो कुल मिला के अगर मैं यहां पर बात करूं तो ये Viksit Bharat Sampark है, वो एक रियल मैसेज है, रियल व्हाट्सएप अकाउंट है। तो अगर ये मैसेज आपको आया है तो भैया गुड लक, आप ट्राई करें, और अगर नहीं आए तो वेट करें, धीरे-धीरे आपको ये मैसेज मिल जाएगा। तो वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने व्हाट्सएप के सभी ग्रुप में, फेसबुक पर भी शेयर कर सकते हैं, और वीडियो को लाइक कीजिएगा। और ऐसे वीडियो देखने के लिए आगे सिंपल है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों, टेक केयर, बाय।